Hi guys, good afternoon. Welcome back in your top ten classes. मैं हूं आशीष सर। तो गाइस, अब तक हम लोगों ने जो भी कुछ पढ़ा सिलेबस से रिलेटेड या फिर अपने ग्रामर से रिलेटेड, वो चीज़ें अपने तक थी। आज हम आप लोगों को ले चलेंगे आपकी लैंग्वेज की तरफ। होता क्या है गाइस, जब हम किसी के सामने आते हैं, किसी का सामना करना होता है, किसी के सामने खुद को एक्सप्रेस करना होता है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम सामने आ जाती हैं। सडनली आप फील फील करते होंगे कि अचानक में आपको किसी के सामने खड़ा कर दिया गया और बोला गया कि just could you tell me something about yourself. तो ठंडी के महीने में भी गर्मी का एहसास, सिर सिर से पसीना टपकना शुरू होता है और पैर कांपना शुरू होता है। तो guys, today we will talk about that how can we develop our personality and how can we confident to face the peoples. आज हम लोग टॉकिंग करेंगे कि हम कैसे सेल्फ कॉन्फिडेंस हो सकते हैं, कैसे हम किसी के सामने अपने आप को एक्सप्रेस कर सकते हैं। Guys, it is really a rare condition that when we are just going to discuss with the someone, then we are feeling much more hesitation. और hesitation is cause that we have not a good atmosphere, we have not a good collaboration to whom we can converse well. अब यहाँ पे समस्या क्या होती है कि हम लोग क्या होते हैं, ग्रामीण अंचल से रहते हैं, अचानक में किसी के सामने खड़ा कर दिया जाता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं। तो आज मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि केवल कॉन्फिडेंटली आप मुझे देखिए, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ, केवल आप मेरे साथ बोलने की कोशिश कीजिए, मेरे साथ दोहराइए। कभी भी आप कोई भी चीज़ पढ़ना शुरू करो तो english ऐसी लैंग्वेज है, it's easier than all subject. ये सारे सब्जेक्ट से ईजी लगेगी आपको। That's my challenge. केवल आप लोग ध्यान से अपने आप को मोटिवेट कीजिए, ध्यान से कंसंट्रेट कीजिए वीडियोस पर। मैं गारंटी लेता हूं कि within few days you will be a good speaker and you have a good confidence to face the peoples. There is no any kinds of problems in front of anyone to express your views and desire. So today we will have to talk, as suddenly we are getting any kinds of clue, any kinds of uh, examples, then we are confused what to say and what not to say. अचानक में हमारे सामने कोई एग्जाम्पल्स आ जाता है तो हमारे पास प्रॉब्लम होती है कि भैया हम ग्रामर रूल्स को फॉलो करें, पहले टेंस बनाने चूज करते हैं, टेंस के बाद उसका सेंटेंस बनाते हैं, पता लगा सेंटेंस थोड़ा सा लंबा चौड़ा आ गया तो कंफ्यूजन बन जाती है कि यार अब इसको कहाँ से शुरू करें और कहाँ तक ले जाएं। तो आज गाइस, आज आपको हम दो चीज़ों से फ्री करेंगे। पहला तो आपको टेंस के रूल्स पे नहीं जाना है, दूसरा आपको सब्जेक्ट ढूंढना ही नहीं है। आज मैं आपको ऐसी चीज़ें बताऊंगा, ऐसे ट्रिक्स दूंगा जिसमें आपको टेंस के और सब्जेक्ट के पीछे भागना ही नहीं है। केवल आपको भागना है तो अपने आत्मविश्वास की तरफ और सेंटेंस के वर्ड की तरफ। वर्ड मीनिंग को स्ट्रॉन्ग कीजिए, मुझे फॉलो कीजिए। मेरी गारंटी है कि I will get you a good speaker without any hesitation, without any fear, you will be a good speaker. So today we will discuss about a word which is known well as like how about.
Okay guys, now just we are getting this one, how about. तो what is how about? अगर सडनली कोई आपके सामने एक वर्ड लिख दे how about, तो आपसे पूछे कि इसका मतलब क्या होता है, तो how means कैसे, अबाउट माने के बारे में, तो हम लोग बताते हैं कैसे के बारे में। क्या सेंटेंस आपका सही बन रहा है, नहीं बन रहा है? गाइस english ही एक ऐसा लैंग्वेज है, english ही एक ऐसी भाषा है जिसमें अगर वर्ड में थोड़ा सा मिस्टेक हुआ, थोड़ा सा इधर उधर हुए, तो वो अपना एक अलग भी बताने लगता है, एक अलग कॉन्सेप्ट देने लगता है। तो बेहतर होगा कि हम चीज़ों को अच्छे से समझें। How about is a phrasal verb. ये क्या है? फ्रेजल वर्ब है गाइस। अब फ्रेजल वर्ब क्या होता है, फ्रेजल वर्ब की हिंदी क्या होती है, हम इसे डिटेल में बताएंगे, लेकिन फिलहाल तो आपको हम डिटेल की तरफ नहीं ले चलेंगे। हम आपके इस फ्रेजल वर्ब का मतलब क्या होता है वो बताते हैं। फ्रेजल वर्ब का मतलब होता है वाक्यांश। वाक्यांश किसे कहते हैं? वाक्य का अंश जिसका कोई अर्थ हो लेकिन पूरा भाव न प्रकट हो, वही वाक्यांश कहलाता है। तो अब यहाँ पे कहते हैं how about, how about या इसी का एक अपोज जस्ट सेम कॉन्सेप्ट होता है, बिल्कुल सिमिलर वर्ड होता है जिसको हम बोलते हैं what about. ठीक है, दोनों ही वर्ड सेम सेम होते हैं, how about या फिर what about. और जिसका हिंदी अर्थ अगर आप निकालते हैं तो होता है कैसा रहेगा, कैसा रहेगा guys. Now just mind about that, how easy and smooth word is it. कितना आसान सा वर्ड लगा ना, कैसा रहेगा, कैसा रहेगा उसके साथ बात करना, कैसा रहेगा अंग्रेजी सीखना, कैसा रहेगा अंग्रेजी में बात करना, कैसा रहेगा लोगों को अंग्रेजी में समझाना, कैसा रहेगा अपनी पर्सनालिटी को english में डेवलप करना। तो बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं कि कैसा रहेगा, हम करना चाहते हैं, उसके रिजल्ट के बारे में बात करते हैं पहले कि अगर हम ऐसा कर रहे हैं तो इसका परिणाम कैसा रहेगा गाइस। जहां पर हमारे रिजल्ट की बात हो जाती है, कैसा रहेगा, हम क्या कर सकते हैं। मान लीजिए आप अंग्रेजी बोलने के लिए खड़े हुए हैं, आपको अंग्रेजी में प्रॉब्लम्स आ रही है, आप किसी के सामने ये विचार व्यक्त किए कि मुझे अंग्रेजी सीखना है यार कैसा रहेगा, तो सामने वाले से हम राय लेते हैं, मशविरा करते हैं। तो ऐसे कंडीशन जहां हम दूसरों से राय मशविरा करते हैं वहां पर भी हम किसका यूज करते हैं, how about या what about में से किसी एक का। दोनों का मतलब सेम होता है, कैसा रहेगा या फिर कैसा ही रहेगा, दोनों का मतलब कैसा रहेगा। अब ऐसा नहीं कि यहाँ हाउ लगा है यहाँ व्हाट लगा है तो यहाँ कैसा रहेगा यहाँ क्या रहेगा, ऐसा नहीं रहेगा, दोनों का अर्थ होगा कैसा रहेगा। हम बात करते हैं स्ट्रक्चर्स की या कंस्ट्रक्शन की। अगर हम बात करें कंस्ट्रक्शन की अगर बात कर ली जाए गाइस, तो कंस्ट्रक्शन मीन्स मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, कंस्ट्रक्शन मीन्स क्या होता है, अनुवाद बनाने का नियम। तो हमको अगर ये रूल्स पता चल जाए कि हम कोई सेंटेंस बनाना शुरू करते हैं तो उसके रूल्स रेगुलेशंस क्या होते हैं, तरीके क्या होते हैं, कॉन्सेप्ट क्या होते हैं, वो अगर हमारे कॉन्सेप्ट में आ जाए, हमारे बीप्स में आ जाए, हमारे ब्रेन में आ जाए, तो उनको सॉल्व करना how smooth how easy would be, कितना आसान होगा आपको मैं दिखाता हूँ, कितना कॉन्सेप्ट ईजिली लगेगा। बस गाइस केवल आप कंसंट्रेट कीजिए, देखिए वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। मेरी गारंटी आज मैं आपको इस यूज को बुलवा के छोड़ूंगा। ये मेरा चैलेंज है कि आप मन से पढ़िए, मैं इस यूज को आपको आज बुलवा के छोड़ूंगा। आज के आज ही आप बोलेंगे कि english कितनी इजी होती है।
क्या सबसे पहले हम बनाते हैं इसका स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर हो जाता है how about. क्या होता है guys? How about plus verb का first form plus I N G plus object plus E T C plus question marks. Now guys just mind about this one. मैंने क्या कहा था याद कीजिए, मैंने शुरुआत में वीडियो में बताया आपको, क्या शुरुआत में बताया कि आज मैं ना तो आपके सब्जेक्ट को ढूंढूंगा ना सब्जेक्ट के साथ आने वाले सहायक क्रिया को ढूंढूंगा। आज दोनों को सेंटेंस से निकाल के बाहर फेंक देते हैं, बिना सेंटेंस की सहायक क्रिया के, बिना सेंटेंस के सब्जेक्ट के। आज हम टेंस बना के देखते हैं कि बनता है या नहीं, और डेफिनेटली बनेगा। सेंटेंस के स्ट्रक्चर क्या हो गया? How about plus verb first plus I N G plus object plus E T C. जैसे मान लीजिए अगर आपसे कहा जाए उसे अपने घर बुलाना कैसा रहेगा। Now guys just mind about that. अगर कहा जाए कि उसे अपने घर बुलाना कैसा रहेगा तो क्वेश्चन बनता है यार हम बुलाना चाहते हैं, पता नहीं किस तरह का है, बुलाएंगे आएगा कि नहीं। तो whenever we are just going to talk about that कि किसी के बारे में हम नहीं जानते हैं लेकिन बुलाते समय मन में एक ख्याल आता है यार कैसा रहेगा, तो हम किसी से सलाह ले लेते हैं। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन वर्ड होता है कैसा रहेगा, जो क्वेश्चन वर्ड है हम उसी को सबसे पहले लाते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या लिख लेना है? How about. क्या लिखना है गाइस? How about. ध्यान रहे कि जहां पर भी कैसा शब्द आएगा, कैसा रहेगा शब्द आया, या तो आप what about use करेंगे या how about use करेंगे। एकदम कंसंट्रेट कीजिए, it's a challenge. आज आपको ये यूज एकदम इजी लगेगा। सबसे पहले हम how about कैसा रहेगा, फिर क्या कैसा रहेगा, बुलाना। बुलाने की english क्या होती है गाइस? बुलाने की english होती है कॉल। तो how about calling, कैसा रहेगा बुलाना, किसे? How about calling him, उसे बुला रहे हैं ना। How about calling him, कहां पर बुला रहे हैं? अपने घर, एट my home. अब यहां पे माइंड कीजिएगा, अगर उसे अपने घर बुलाना कैसा रहेगा, हम सबके साथ में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा? Our home होगा। मैंने यहाँ क्या लिखा? माई, अर्थात इसका सेंस हो रहा है कि मेरे घर बुलाना। तो यहाँ पर अगर सेंटेंस में कंफ्यूजन समझ में आए तो आप माई के जगह पे क्या लिख सकते हैं? Our home. क्या लिख सकते हैं? Our home. जैसे मान लीजिए चाय में नींबू निचोड़ना कैसा रहेगा, क्या होगा गाइज? चाय में नींबू निचोड़ना कैसा रहेगा? हमने क्या बताया कि एकदम से हेजिटेट नहीं होना है, be confident, self confident confident guys, there is nothing in English. English में तो कोई चीज़ है ही नहीं, केवल आपको अपने आप पर यकीन हो जाए, आपके पास वर्ड पावर हो जाए, आपके पास वोकैबुलरीज हो जाए, तो no one is impossible, nothing is impossible for you in English language. चाय में नींबू निचोड़ना कैसा रहेगा? प्रॉब्लम होती है कि हमें सबसे पहले ढूंढना है कैसा रहेगा, तो हम ले आते हैं how about. क्या हो जाता है? How about. फिर करना क्या है भैया? निचोड़ना है। निचोड़ने की english क्या होती है? एक्सक्यूज। How about excusing, क्या एक्सक्यूज कर रहे हैं? Lemon. How about squeezing lemon, कहां पर? चाय में। चाय से ये बताइए, चाय में जब निचोड़ेंगे तो चाय में जब आ, आपका नींबू गिरेगा तो किस अवस्था में होगा? स्थिर अवस्था में नहीं ना, वो गतिशील अवस्था में होगा। जब गतिशील अवस्था की बात की जाती है तो हम वहां पर इनटू का प्रयोग करते हैं, लेमन इनटू the T. ठीक है, जैसे उसके साथ अंग्रेजी में बात करना कैसा रहेगा? उसके साथ अंग्रेजी में बात करना कैसा रहेगा? तो सबसे पहला ऑप्शन क्या है भैया? कैसा रहेगा। कैसा रहेगा तो सबसे पहले हम क्या करते हैं? How about. How about क्या करना है हमें? बात करना है। बात करने की english क्या होती है? टॉक। टॉक में क्या करना है? I N G. How about talking, कैसे? In English. How about talking in English, अंग्रेजी में बात करना कैसा रहेगा? उसके साथ, उसके साथ, साथ की english क्या होती है? With him. चलिए क्लियर हो गया। I hope this is the easiest, easiest, not easy, it's easiest example for you, it's easiest use for you. So just think of it. अगर आपके सामने ये english कल तक बहुत भारी लग रही थी और आज आपको ये लग रहा है कि बहुत ही आसान है, तो डेफिनेटली ये आपके लिए आसान हो सकती है। आप अपने चैनल पर जुड़े रहिए, आप मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरा कॉन्फिडेंस है, मेरा वादा है कि मैं आपको बुलवा के छोड़ूंगा। आपको बैठना नहीं है गाइस, चुप नहीं होना है, आपको कतई चुप नहीं रहना है। speaking कर रहे हो आप, english बोल रहे हो आप, english में जितना ज्यादा आप मेरे साथ रिप्लाई करोगे उतना बेहतर होगा। अब आप अगर और एग्जाम्पल बनाना चाहते हैं तो अंग्रेजी सीखना कैसा रहेगा, उसे बुलाना कैसा रहेगा, माँ से माँ से सवाल पूछना कैसा रहेगा, पापा के साथ रामायण पढ़ना कैसा रहेगा, विद्यालय में प्रतिदिन जाना कैसा रहेगा, परीक्षा में अच्छे अंक प्राप्त करना कैसे रहेगा। मैं कुछ एग्जाम्पल्स बता रहा हूं गाइस आपके सामने, बाकी के एग्जाम्पल आप खुद से क्रिएट करो, खुद के ब्रेन पे थोड़ा सा पावर डालो, automatically it will be easy. क्या होगा, एक सेंटेंस, दो सेंटेंस, तीन सेंटेंस मैं बता रहा हूं, तीन को आप तीस में बदल दो, चालीस में बदल दो, दस में बदल दो, नहीं कुछ ज्यादा तो कम से कम दस पांच सेंटेंसेस खुद से क्रिएट करो, ये ऑटोमेटिकली आपको ईजी लगने लगेगा। That is fine. I hope that आपने ये यूज अच्छे से समझ लिया होगा। चलिए, आपसे मैंने पूछा क्या कि कैसा रहेगा, इसका ऑप्शन क्या हो गया कि हम किसी काम को करना चाहते हैं उसके परिणाम की बात करते हैं। चलिए हम परिणाम की बात न करते हुए प्रश्न की भी बात कर सकते हैं। अगर आपसे कह दिया जाए, अगर आपसे बात कहा जाए गाइस कि कैसे, तो कैसे रहेगा, तो जब भी हम कैसे की बात करेंगे, प्रश्न की बात करेंगे, हाउ की बात करेंगे। अगर मान लीजिए हम ये न पूछें कि कैसा रहेगा, चलिए इसको छोड़ देते हैं, अब आपके समझ में आ गया होगा, आप कुछ खुद खुद से प्रैक्टिस कीजिए। अब हम लोग चलते हैं एक दूसरे यूज पर। एक दूसरा सेंटेंस हमारे सामने आता है, तो दूसरा सेंटेंस क्या होता है गाइस, हम उस दूसरे सेंटेंस की बात अगर कर लें तो क्या हो जाएगा। मान लीजिए कि हम कभी कभी ऐसे सेंटेंसेस पा जाते हैं जिसमें क्वेश्चन वर्ड तो नहीं आता, लेकिन भाव जो है वो क्वेश्चन का आता है। तो ऐसे सेंटेंसेस को सॉल्व करने में हमें दिक्कत होती है कि यार इसमें तो प्रश्न नहीं पूछ रहा है, नहीं इसमें प्रश्न पूछ रहा है, ना कुछ आ रहा है, तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो हम इसमें आते हैं, ऐसे ही एक और क्वेश्चन वर्ड की बात करते हैं जिसे हम आप क्या कहते हैं, यूज ऑफ एक सिंपल सा ऑप्शन how. How मतलब कैसे, इसी के साथ जैसे ही टू प्रीपोजिशन यूज होता है तो भी इसका अर्थ होता है कैसे। क्या होता है, कैसे होता है। अब अगर हम इसके टेंस की बात करें, सेंटेंस की बात करें, तो हम इसके स्ट्रक्चर पे अगर आते हैं तो हम सबसे पहले लिख लेते हैं how to. मैंने आपको बताया गाइस, मेरे वर्ड को ध्यान दीजिएगा, मैंने कहा है कि आज मैं एक्सिलरी को नहीं टच करूंगा, आज मैं सब्जेक्ट को नहीं टच करूंगा, लेकिन आपसे english बुलवाऊंगा। आप अंग्रेजी बोलोगे, आपको अंग्रेजी बोलने में झिझक नहीं होगी, सेंटेंस बनाओगे। That's my challenge. मैंने आपको चैलेंज किया है कि आज मैं सहायक क्रिया को छूऊंगा ही नहीं, आज सहायक क्रिया की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आज हमें कर्ता ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और कर्ता अगर आता भी है तो भी हमें सहायक क्रिया की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। जैसे how to plus इसमें क्या हो जाएगा, वर्ब का first form plus object plus E T C plus question mark. ठीक है, जैसे अगर आपसे आ जाए कि कैसे बाल की खाल निकालें, Okay guys, question हो गया है कैसे बाल की खाल निकालें। मतलब हम करना चाहते हैं लेकिन तरीका नहीं पता है, किसी को फ्रस्ट्रेट करना चाहते हैं, किसी को परेशान करना चाहते हैं लेकिन मालूम नहीं है, कहते हैं कैसे बाल की खाल निकालें। तो सबसे पहले हम कैसे की english लिखते हैं, how to. अब उसके बाद क्या करना है, बाल की खाल निकालना। अब बड़ी समस्या तो ये आती है कि इतना लंबा सा वर्ड, इसकी वर्ड मीनिंग क्या होगी। गाइस जितना लंबा वर्ड है उतनी छोटी सी स्पेलिंग है। कैसे बाल की खाल निकालें, तो how to split, how to split hair, how to split hair, कैसे बाल की खाल निकालें, how to split hair, कैसे बाल की खाल निकालें, how to split hair. जैसे दूसरा सेंटेंस देखिए, कैसे उसका दिल खुशियों से भर दे। Okay guys, now mind about that, कैसे उसका दिल खुशियों से भर दे। भैया दिल कोई बर्तन तो है नहीं कि आप भर दोगे, दिल जो है वो इंटरनल पार्ट्स है, आपके ऑर्गन्स हैं आपके बॉडी के, तो इंटरनल ऑर्गन्स को हम भरने के लिए कोई पंप का यूज़ तो नहीं कर सकते। इसलिए क्या करना है, आपको भरना नहीं है, व्यक्ति को आप बाहर से खुश कर दीजिए, दिल तो ऑटोमेटिक खुश हो जाएगा। तो क्या हो गया, कैसे उसका दिल खुशियों से भर दे। तो सबसे पहले में क्या करना है, how to. अब किसी को खुश करना है तो खुश बनाना होगा, how to make, किसको, उसको, मेक हिम, क्या करेंगे, happy. How to make him happy, कैसे उसको खुश कर दे, कैसे उसका दिल खुशियों से भर दे। दो ऑप्शन बने। चलिए अभी तो आपके सामने समझ में आया कि ऐसे वर्ड आए। कभी कभी हमें कंफ्यूज करने के लिए एक दूसरा सेंटेंस भी बन जाता है इस वाक्य में, जैसे मुझे अंग्रेजी बोलना आता है। ओके गाइस, मुझे अंग्रेजी बोलना आता है। अब देखिए इसमें कहीं क्वेश्चन पूछा जा रहा है नहीं, लेकिन जब हम इसको सेंटेंस में सॉल्व करना शुरू करेंगे, मुझे अंग्रेजी बोलना आता है तो कैसे सॉल्व करें, मैं जानता हूं अंग्रेजी कैसे बोले, क्या हो जाएगा, मैं जानता हूं अंग्रेजी कैसे बोले। तो मैं जानता हूं, आई, जानने की english क्या होती है, नो, I know. फिर क्या हो जाएगा, how to speak, how to speak English. ठीक है, उसे क्रिकेट खेलना आता है, उसे क्रिकेट खेलना आता है। ओके गाइस, उसे क्रिकेट खेलना आता है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, वह क्रिकेट खेलना जानता है, वह जानता है कैसे क्रिकेट खेलें, तो ही जानता है, he knows, know plus yes, क्योंकि ही सिंगुलर नंबर है, टेंस प्रेजेंट का है, तो he knows कैसे, how to, how to play cricket, how to play cricket. Okay guys, now just mind about this. हमने क्या बताया था, आज हम लोग हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं करेंगे। How about हमने पढ़ा, कहीं आपको मिला एक भी सहायक क्रिया, कोई सहायक क्रिया आई आपके बीच में नहीं आई। How to को भी आपने पढ़ा है, कहीं सहायक क्रिया दिख रही है, नहीं दिख रही है। सेंटेंस इजी लग रहा है, I hope कि लग रहा है, लग रहा है ना? तो चुपचाप मत बैठो। मैंने कहा मेरे साथ क्लास में चुप नहीं बैठना है, चुप बैठोगे तो लंबा जाओगे, आपको चुप नहीं बैठना है। How much you will speak, how soon you will be speaker. जितना ज्यादा आप बोलोगे उतने जल्दी स्पीकर बनोगे। इसलिए मेरे साथ आप लोग भी बोलने की कोशिश करो। मैं आपको उंगली पकड़ाऊं, आप पूरा हाथ पकड़ लो, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके अंदर एक क्यूरियोसिटी होनी चाहिए कि I must have to gain something. तो यहाँ पर मैंने कुछ सेंटेंसेस बना दिए हैं, कैसे बात करें, कैसे बाल की खाल निकालें, कैसे इसका दिल खुशियों से भरें, मुझे अंग्रेजी बोलना आता है, उसे क्रिकेट खेलना आता है। तो आप बनाइए, कैसे अंग्रेजी सीखें, कैसे अंग्रेजी में जवाब दें, कैसे अंग्रेजी में प्रश्न पूछें, कैसे उसके साथ घर जाएं, कैसे पिताजी का पैर छुएं, कैसे अंग्रेजी में भाषण दें। बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं गाइस, आप खुद से बनाओ, क्रिएट करो, सॉल्व करो। फिर अगर आपको प्रॉब्लम होती है तो फिर कमेंट बॉक्स आपके सामने है, आप उसमें अपना कमेंट दीजिए, हम फिर से उस समस्या को सॉल्व करेंगे। अगर आपके समझ में आ रहा है तो डेफिनेटली आपको वीडियो को अंत तक देखना है। अंत तक देख करके आप शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट करना तो कतई मत भूलिए। आप अगर अपना कमेंट देते रहेंगे ना तो definitely we will change and we will give much more options to speak well. If you want to speak and definitely you have to join us in a proper way, regular way, and then you can speak well. So since then मैं आपको इतना ही कहना चाहूँगा लास्ट में आपके वीडियो को ख़त्म करने से पहले कि आपके लिए english एकदम ईजी होगी, एकदम ईजीएस्ट होगी, तो आपके लिए बेहतर होगा कि आप अपने वीडियो को अंत तक देखें और लाइक शेयर के साथ साथ कमेंट ज़रूर करें। तब तक के लिए good bye, all the best.